वेलकम टू आज भी का ग्लोबल स्किल आज के इस वीडियो के अंतरगत हम सिखने वाले हैं Microsoft Excel के अंतरगत सम इफ फर्मूला का यूज करना हूँ सम इफ फर्मूला का यूज हम वहां करते हैं जहां कोई भी रेंडमली कोई डाटा हमें दिया गया है और उसमें से जो record हमें दिया गया है वह एक जगह न टाइप होकर multiple cells के अंतरगत टाइप किया गया है और आपको उसे जोड़कर एक cell के अंतरगत लाना हो तो उस जगह पे हम सम इफ फर्मूला का इस्तमाल करते हैं समी फर्मूला में होगा क्या जैसे कि हमारे पास कुछ area का नाम दिया गया है और उस उस area में कितना कितना का cell हुआ है वह record हमें यहां पे दिया गया है अब हम आपसे कहें कि अगर आपसे कहा जाए कि आपको गिरेडी में total कितना का cell हुआ है यह हमें बताएं तो गिरेडी का टोटल सेल आपका यहां पर भी दिया हुआ है साथी साथ गिरेडी का सेल हमें यहां पर भी मिला है गिरेडी का सेल यहां पर भी है और यहां पर भी है इसी परकार से राची का भी रेंडमली कहीं कहीं पे सेल्स है धनबाद का भी कहीं कहीं पे cells है और बोकारों का भी रेंडमली इसी परकार से कहीं कहीं पे cells लिखा हुआ है अब आपसे कहा जाए कि हमें total गिरिडे का जो total cell है वो हमें यहां चाहिए राची का total cell हमें यहां चाहिए धनबाद का total sale यहाँ पे चाहिए और बोकारों का जो total sale है वह हमें यहाँ पे चाहिए तो उस condition में हम जैसे normally अगर ती sum करते हैं तो क्या करते हैं कि एक-एक कर equal to देकर जो जो cells में type किया हुआ गया है data उसे select करकर add कर लेते हैं जैसे कि यहाँ पे हम जाकर तो greedy का जो sale है उसे एक-एक करके सभी को select करके enter करके हम sum कर लिए तो हमारा क्या हुआ आ गया लेकिन इस प्रकार से अगर सभी का total निकालेंगे तो काफी ज्यादा time लगेगा और हम इस record में काफी कम record दिया गया है तो इसे जो प्रुणना थोड़ा आसान है बट अगर ज्यादा record हो तो वहाँ पे जोड़ना थोड़ा tough हो जाता है तो उस condition में हम वहाँ sum if formula का इस्तमाल करेंगे sum if का use करने के लिए आपको use करना है equal to sum if open bracket फिर आपको पूछा जाएगा range कि कहां से लेकर कहां तक के data को जोड़ना है जहां से लेकर जहां तक के data को आप जोड़ना चाहते हो वहां से लेकर वहां तक के data को select करेंगे फिर कॉमा देना है फिर पूछा जाएगा criteria कि किस से ज डिक कर लेगे फिर कॉमा देना है फिर पूछा जाएगा Sum रिंज आनी कहा से कहां थी जोड़ना है इसे हम स्रेक्ट कर लेंगे पूरे के पूरे पूरे रिंप्रेक्षा करेंगे तो हमने एक हेक कर सलेक्ट किया था वह डा Baltimore kalo सबस्जार हम उसी परकार dip करने है सबस्क्राइब जोडना चाहते हो तो पिर उपर करेंगगे सम site ऑपलकूलीड करने हैelling सबस्क्राइब फिर sum range, cells का जो value है, उसे select कर, bracket close कर, enter किये चैनल उसी प्रकार से y formula हम धनबाद के लिए भी यूज़ कर सकते है equal to sum, if, open bracket, जहां से लेकर जहां तक के record को जोड़ना है select, criteria, जो धनबाद का है, धनबाद को select कर, फिर comma और फिर हम cells के range को select कर, bracket close कर, इसे जोड़ सकते हैं अगर आप चाहते हो कि बार-बार हम इस value को type न करें, इतना select न करें तो simple जहां जो value हमने type किया है, उसे select कर, control C से copy किये और फिर control V से paste किये, और paste करने के बाद, जो हमने second value यहां पे select किया था धनबाद को, वहां पे जाकर हम change कर देंगे, यहां हम select कर लेंगे, बोकारो को और बोकारो को select करने के बाद, इंटर कर देंगे, तो जो बोकारो का total sale है, वो हमें यहां मिल जाएगा इस वीडियो में हमने सिखा, sum if formula के ज़रीए, कोई भी डाटा को sum करना thanks for watching, मिलते हैं next वीडियो में